एक छोटे से गाँव में था एक प्यारा सा बच्चा नामक राजू। एक दिन वह अपने दादा के साथ जंगल में खेती करने गया। वह एक रहस्यमय नदी के पास पहुँचा, जिसे सब लोग जादुई नदी कहते थे। नदी के किनारे एक अद्वितीय अंधेरा छाया हुआ था, जिसमें से अनगिनत रंगीन चमकते तारे बह रहे थे। राजू ने अपने दादा से पूछा, ये नदी कैसे जादुई है, दादा? दादा हँसते हुए कहा, हाँ, लेकिन सावधानी से। राजू ने नदी के किनारे बैठकर देखा और फिर अपने हाथों से पानी में छुआ। एक चमकता हुआ बिना किसी रेखा के छोड़ा। दादा ने उससे कहा, देखा बेटा, अब तू भी जादुई हो गया है। राजू ने हर तरफ देखा और देखा कि उसके हाथों की हर छुई वस्तु रंगीन हो गई थी। वह खुशी से नाच रहा था और अपनी खुशी को दादा के साथ बांट रहा था। कुछ दिनों बाद गाँव में एक बड़ा मेला हुआ। लोग मेले के लिए सजग थे और राजू ने भी नदी का पानी लेकर अपनी कला दिखाने का निर्णय किया। मेले में लोग चौंक गए जब राजू ने अपनी जादुई कला दिखाई। उनके हाथों से जो भी छुआ वह सब कुछ रंगीन और चमकदार हो गया। लोग हैरान होकर उससे बहुत सारे वस्त्र और आभूषण बनवाने के लिए पैसे देने लगे। राजू ने सबको खुश कर दिया और वह अपने गाँव को भी सजीव करने के लिए नदी से और भी पानी लाया। उसने अपने गाँव को एक नया रूप दिया और सभी लोग खुश रहने लगे। इस तरह राजू ने जादुई नदी के माध्यम से अपने गाँव को खुशियों से भर दिया और उसने सबको यह सिखाया कि जब हम अपनी कला को सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो हम अपने और दूसरों के जीवन को रंगीन बना सकते हैं।